ओम स्री गनेशा नमा दोस्तो एश्टो समाधान यूट्यूब चैनल में आपका हार दिक स्वागत हैं दोस्तो आज एकी इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं 26 मई रवीवार के रासी फल के बारे में कि यह दिन मीन रासी वालों के लिए कैसा रहने वाला हैं किन किन चीजों से इनको फाइदा होगा किन किन चीजों से इनको सावधान रहना होगा इनकी लव लाइफ कैसी रहेगी करियर कैसा रहेगा बिजिनी सर्वियापार कैसा रहेगा और स्वास्त की महत्पपोन जानकारी हम आपको देंगे और इसे वीडियो के अंत में हम आपको एक उपाई भी बताएंगे जिससे आप अपने आज के दिन को और भी अच्छा और बहतर बना सकें दोस्तों आगे वीडियो सुरू करने से पहले मेरी आप लोग को से रिक्वेस्ट है अगर आप हमारे इस चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करें साथ में नोटिफिकेशन बैल को भी दबाएं जिससे समय समय पर आप लोगों तक हमारी ने ने वीडियो पहुंच सके चलिए दोस्तों बात करते हैं कैसा रहेगा मीन रासी वालों के लिए रवीवार का दिन सबसे पहले बात करते हैं कि आपके लिए आज पॉजिटिव रहने वाला हैं दोस्तों आज आपकी वित्ते इस्थिती में काफी सुदार आ जाएगा अचानक से धन प्राप्ति के आफसर आपके जीवन में आएंगे जो आपके भविस्से में आपके लिए एक बहतर आर्थिक जीवन का मार्ग प राप्त करेंगे दोस्तों आप में आज उर्जा का इस्तर सामान रहेगा दूसरों के साथ अच्छे वेवार से आप दिमाग से काम लेंगे साथ काम करने वाले लोग आपके लिए मददगार हो सकते हैं किसी योजना के बारे में आप विचार कर सकते हैं थोड़ा धहरे से क सिती आज काफी भेतर रहने वाली हैं और आप समय पढ़ने पर अपने कुछ मित्रों और रिष्टेदारों की आर्तिक साहता करेंगे नोकरी पेसा वाले लोगों को अधिक लाब मिलेगा उन्हें मन चाई नोकरी प्राप्त होने से अच्छे धनलाब के सुरोत उसे सफल बनाने का प्रियास बहतर हो सकता है कुछ बिगड़े हुए कारों में सुधार होने की संभाव ना है विपरीत परिस्तियों में कुछ धनलाब के अच्छे अफसर आज आपको प्राप्त हो सकते हैं आपके मन में जल्द से पैसा कमाने की तीर्व इच्छा पैदा ह होगी यह अच्छा वक्त है जो आपके लिए कामियाबी और खुसहाली लाएगा अपने उद्देस्यों की और सांती से बढ़ते रहें और सफलता आपको मिल सकती है अगर हालत का आपने धहरते सामना करा तो आपको अच्छे पैड़नाम प्राप्त हो सकते हैं कामकाजिके नजरिये से आज का दिन वाके में आपके लिए बहुती अच्छा रहने वाला है जिससे आपका मन बहुती प्रसंद रहेगा दोस्तो बात कर लेते हैं आज आपके लिए क्या नेगरिव हो सकता है दोस्तो आपको अपने भाई बेनों का आज पूरा शेयु प्राप्त होगा और समाज में भी आपका और आपके परिवार का मान सम्मान बढ़ेगा आपको परिवार की जरूतों को ध्यान में रखकर कारे करना होगा जो कई बार आपके नियंतर से बाहर होगी और इसके लिए आप परिशान भी होंगे दोस्तो साथ साथ कोई खास सौधा या बड़ा फैसला लेने से बचे, कोई फैसला नहीं लेने और नतीजा नहीं मिल पाने में आप परिशान हो सकते हैं, दिनवर कहीं न कहीं से रुकावट के इस्तिती रहेगी, जो उसमें आकर किसी को भी कोई बिना मांगी सला ना दें, कठिन परिश्रम से सभी कर रहे आपके पूरे हों समवेदन सील मामलों में समल कर चलने की आपको आज आवश्यक्ता है, संसादनों पर खर्च होने से मानसिक असांती तथा तनाव पूर इस्तिती हो सकती है, आत्म विश्वास के आभाव में कियेगे कारों में रुकावट तथा बादा उत्पन हो सकती है, वेवसाइक और बेचेन बना सकते हैं, आप अपने परीचितों पर अपने फैसले ठोपने की कोशिस करेंगे, तो आप अपने हितों को ही नुकसान पहुचाएंगे, सुनी अनसुनी बातों पर आँखें मूंद कर यकीन ना करें, और उनकी सच्चाई को भली बाती पर्खें वानी पर नियंतर रखना होगा, अन्यता कले होने की संभावना भी रहेगी, साफधान रहें, दोस्तों बात कर लेते हैं, आज आपकी लव लाइफ कैसे रहने वाली हैं, दोस्तों किसी तरह की यात्रा या किसी तरह की सौपिंग इत्यादी को लेकर कहा सुनी हो सकती है, ऐसे में दुर संबंद बनाए रखने का प्रियास करना आवश्क है, आपके प्रियास से इस्तितिया अनुकूल हो सकती है, आप अपने रिष्टे को नई रचनात मकता देंगे और उसको मजबूत बनाएंगे, इस दोरान आप एक दूसरे के प्रती, अत्यादिक आकर्षन भी महसू रखता है, और आपका प्रेतम ही आपके लिए सब कुछ है, दोस्तो आज का दिन आपके प्रेम जीवन के लिए बहुती अच्छा दिन शाबित होने वाला है, दोस्तो इस दिन का आपको अवश्य ही लाब उठाना चाहिए, दोस्तो बात कर लेते हैं जब का वैवेशाई के और पूरा दिन भागदोर में बीतेगा, कामकाज के सिलसिले में आज आपको कोई छोटी आत्रा पर भी जाना पड़ सकता है, जो आगे चल कर आपके लिए काफी लाबदाएक सिद्ध होंगी, साथी साथ आज आपको धन प्राप्ती के भी अनेक ओवसरों की प्राप्ती हो आज आपको अपने वैवसराय को लेकर कोई यात्राएं हो सकती है, जिनका आपको शकारात्मक परिणाम प्राप्त होगा, जिनका दोस्तों वैवसराय के दरश्टी से आज की स्तिती आपके लिए काफी अनुकूल रहने वाली है, और इस समय कुछ अच्छा लाब आपको प पशकता नहीं है, आज आपका स्वास्त आपका भरपूर साथ देगा, आज आपके स्वास्त के सितारे आपका भरपूर साथ देंगे, आज आप अपने आपको उरजावान और बिल्कुल तनावमग तो महसूस करेंगे, जिससे आपका मन बहुती प्रसन रहेगा, साथि उपने स्वास्त को और भी अच्छा रखने के लिए आप रोजाना योग करें वयाम करें स्वस्त रहें दोस्तों बात कर लेते हैं आज आपके लिए विशेश उपाय क्या है दोस्तों हम आपको जी शुपाय को बताने जा रहे हैं इस उपाय को आपको रात्री के समय करना है आपको यह हैं उपएं, रात को सोते समय करना है, या दोस्तों आपको करना क ya है, या दोस्तों आप सबसे पहले इसनान आदिशनिर्वत्र हो जाएं, और सोते समय एक गिलास में दूद भर कर अपने सिर के पास रख कर सोएं, इसके बाद आप सुभा उठें, इस नान आदिसे निर्वत्र होने के बाद इस दूद को किसी बबूल के पेड़ की जड़ में डाल दे या दोस्तो ऐसा करने से आपको जल्द ही सुब फलो की प्राप्ती होंगी और भगवान शुरदेव का शिरवाद आप पर सदेव बना रहेगा या दोस्तो आप इस उपाय को वश्य करें आपको वश्य ही विशेष लाब प्राप्त होगा दोस्तो भगवान शुरदेव का शिरवाद आपको प्राप्त हो सचे दिल से कमेंट्स बोक्स में जै शुरदेव वश्य लिखें और वीडियो को लाइक करना ना भूलें धन्यवाद